सिर्फ सोचने से कहाँ मिलते हैं तमन्नाओं के शहर, चलना भी जरूरी है मंजिल पाने के लिए। नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे 15 मई के CURRENT AFFAIRS पे। और देखिए आज के वीडियो में टोटल हम 11 CURRENT AFFAIRS पे डिस्कस करेंगे। और देखिए इस वीडियो के लास्ट में आपसे पांच क्वेश्चन आपने पूछाएंगे, तो आपको इन पांचों प्रश्नों के जवाब देने हैं। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो को ध्यान रखते हैं। और देखिए इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसका pdf भी डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको आज CURRENT AFFAIRS के pdf की लिंक मिल जाएगी। और देखिए इस चैनल से ऐसे ही जीएस और CURRENT AFFAIRS के महत्वपूर्ण वीडियोस के ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिए और वीडियो को लाइक करके इसको शेयर भी कर दीजिए ताकि और भी छात्र इस वीडियो को देख के इससे लाभ ले सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज CURRENT AFFAIRS को। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कल के CURRENT AFFAIRS द्वारा पूछे गए सभी क्वेश्चन के सही उत्तरों की। देखिए कल के क्वेश्चन का पहला प्रश्न था कि हाल ही में किस स्थान पर डब्ल्यूटीओ यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की विकासशील देशों की मंत्री स्तरीय बैठक आयोजित की गई। तो देखिए ये प्लेस आपका नई दिल्ली है। और देखिए दूसरा था कि हाल ही में भारत के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने किस देश में सोलहवें संयुक्त राष्ट्र दिवस वैशाख में भाग लिया। तो देखिए ये देश आपका वियतनाम है और इसके बारे में मैंने परसों के वीडियो में बहुत डिटेल में था, तो वीडियो, परसों का वीडियो देखिए रिवाइज कर लीजिएगा इसको। और देखिए तीसरा था कि फेसबुक ने भारत में और अन्य देशों में मोबाइल मैसेजिंग प्लेटफॉर्म पर अपनी डिजिटल भुगतान सेवा शुरू करने से पहले व्हाट्सएप पेमेंट के वैश्विक रोल आउट के लिए किस स्थान को अपने केंद्र के रूप में चुना है। तो देखिए यह स्थान आपका लंदन है। और देखिए चौथा था कि पांचवा संयुक्त राष्ट्र वैश्विक सड़क सुरक्षा सप्ताह कब से कब तक मनाया गया है। तो देखिए ये मनाया गया आपका 6 से 12 मई 2019 तक और ये डेट याद रखना आपको, ये हर एग्जाम में पूछी जाएगी। और देखिए पांचवा था कि भारतीय सेना ने 2019 को किस वर्ष के रूप में घोषित किया है। तो देखिए जो भारतीय सेना यानी कि इंडियन आर्मी है, इसने 2019 को year of next of kin के रूप में घोषित किया है। और देखिए आज के CURRENT AFFAIRS का पहला प्रश्न है कि हाल ही में किसे सीएट महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर के खिताब से सम्मानित किया गया है। तो देखिए ये महिला क्रिकेटर आपकी है स्मृति मंधाना। तो इनका नाम आपको एक लाइन में रखना है कि स्मृति मंधाना जो है इनको सीएट महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर चुना गया है। और देखिए ये प्रश्न सभी एग्जाम में पूछा जाएगा। और देखिए जो आपका ये सीएट का क्रिकेट का जो पुरस्कार है, ठीक है, तो ये कई श्रेणियों में दिया जाता है। तो इसमें जो महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर का खिताब था इसको जीता है स्मृति मंधाना ने। और भी कई सारे विजेता इनके नाम मैं आपको बता देता हूँ। और देखिए जो आपका सीएट का international cricketer of the year का पुरस्कार है इसको विराट कोहली को दिया गया है। और सीएट का जो बैट्समैन ऑफ द ईयर का पुरस्कार है ये भी विराट कोहली को ही दिया गया है। और देखिए जो आपका women cricketer of the year का पुरस्कार है ये स्मृति मंधाना को दिया गया, मैंने आपको बता ही दिया है। और देखिए जो आपका सीएट का one day cricketer of the year का पुरस्कार है ये रोहित शर्मा ने जीता है। और test cricketer of the year का पुरस्कार जो है चेतेश्वर पुजारा ने जीता है। और बॉलर ऑफ द ईयर का पुरस्कार जो है जसप्रीत बुमराह ने जीता है। Outstanding performance of the year का पुरस्कार कुलदीप यादव ने जीता है। और international T twenty player of the year का पुरस्कार जीता है एरान फिंच ने। और international T twenty bowler of the year का पुरस्कार जीता है राशिद खान ने। और देखिए junior cricketer of the year का पुरस्कार जीता है यशस्वी जायसवाल ने। और domestic cricketer of the year का पुरस्कार जीता है सीएट का आशुतोष अमन ने। तो ये सभी नाम आपको याद रखने हैं, इनमें से कोई भी नाम एग्जाम में पूछा सकता है, ठीक है। खास तौर से देखिए मैं आपको बता दूं कि विराट कोहली का नाम इनको कोई पुरस्कार अगर दिया जाता है तो उसको पूछ लेता है। और जबकि स्मृति मंधाना हो गई और जो आपकी मिताली राज हो गई, मतलब इन सभी जो पॉपुलर खिलाड़ी हैं, ठीक है, तो इनको अगर कोई पुरस्कार मिलता है तो ये एग्जाम में पूछ लेता है। तो आपको भी क्या करना है, सारे के सारे नाम नोट कर लेने हैं कि इनको कौन सा पुरस्कार दिया गया है सी का। और देखिए दूसरा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसे हाल ही में मैकन इंस्टीट्यूट अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया? तो देखिए जो आपका मैकन इंस्टीट्यूट अवार्ड 2019 है, इससे सम्मानित किया गया है छाया शर्मा को। और देखिए छाया शर्मा कौन है? देखिए छाया शर्मा जो है एक आईपीएस ऑफिसर हैं। और देखिए जो आपका निर्भया रेप कांड हुआ था दिल्ली में, ठीक है, तो इसमें जो है जांच पड़ताल करने वाली जो आपकी ये आईपीएस अधिकारी हैं छाया शर्मा, इनको हाल ही में मैकैन इंस्टीट्यूट अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया है और इन्हें ये पुरस्कार जो है बहादुरी से अपने कर्तव्य का पालन करने के लिए दिया गया है। और तीसरा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से वित्तीय संकट से जूझ रही किस विमानन कंपनी के उप मुख्य कार्यकारी अधिकारी और मुख्य वित्तीय अधिकारी अमित अग्रवाल ने इस्तीफा दे दिया है? तो देखिए आपको बता दूं कि ये विमानन कंपनी आपकी है जेट एयरवेज, काफ़ी इस समय चर्चा में है क्योंकि ये जो है वित्तीय संकट से जो जूझ रही है और इसके कई सारे एम्प्लॉय ने जो है अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। और देखिए इसके जो मेन मेन ऑफिसर्स थे ये भी जो है अपने पद से अब इस्तीफा दे रहे हैं। और इसी क्रम में अभी हाल ही में अमित अग्रवाल जो कि जेट एयरवेज विमानन कंपनी में जो है उप मुख्य कार्यकारी अधिकारी और मुख्य वित्तीय अधिकारी के रूप में कार्य कर रहे थे, इन्होंने भी अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। और देखिए आपको बता दूं कि जो आपका जेट एयरवेज है, ठीक है, ये आर्थिक संकट से जूझ रहा है और पिछले सत्रह अप्रैल से जो है ये जो आपका जेट एयरवेज है, ठीक है, इसका परिचालन जो है ठप पड़ा हुआ है, यानी कि इसकी सारी सेवाएं जो है रोक दी गई हैं। और देखिए बता दूं कि हाल के महीने में इस एयरलाइंस के कई शीर्ष कार्यकारी अधिकारी और बोर्ड मेंबर्स ने भी अपने पद से इस्तीफा दे दिया, ठीक है, और इसी क्रम में जो है अमित अग्रवाल का नाम भी आता है। तो ये सारी डिटेल याद रखिएगा। और देखिए चौथा प्रश्न है कि किस बॉलीवुड अभिनेत्री ने एपीगेमिया ब्रांड के तहत फ्लेवर्ड योगर्ट, स्मूदीज और मिष्टी दोई बनाने वाली company drum fruit foods international में निवेश किया है? तो देखिए आपको बता दूं कि जो आपका ये ड्रम फूड्स इंटरनेशनल है कंपनी है, ठीक है, तो इसमें निवेश करने वाली ये अभिनेत्री आपकी है दीपिका पादुकोण, ठीक है। और जो आपकी ये ड्रम फूड्स इंटरनेशनल है ये क्या बनाती है? फ्लेवर्ड योगर्ट बनाती है, स्मूदीज और मिष्टी दोई बनाती है, ठीक है। और देखिए आपको बता दूं कि जो आपकी दीपिका पादुकोण है इस कंपनी में इन्होंने निवेश तो किया ही है, अपना पैसा तो लगाया है, साथ ही में जो है ये इस ब्रांड का जो है विज्ञापन भी देखेंगे, यानी कि इसकी एक तरीके से कहा जाए तो ब्रांड एम्बेसडर भी ये बन गई हैं, खुद इसका प्रचार प्रसार भी करेंगी। तो ये डिटेल याद रखना है आपको। और पांचवा प्रश्न है कि केंद्र सरकार ने liberation tigers of Tamil Eelam यानी कि लिट्टी के खिलाफ प्रतिबंध को और कितने सालों के लिए तत्काल प्रभाव से बढ़ा दिया है? तो देखिए ये प्रश्न आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए लिट्टी के बारे में आपको डिटेल में बताऊंगा तो सारी डिटेल ध्यान सुनिएगा। देखिए अभी आपको क्या रखना है कि जो आपका liberation tigers of Tamil Eelam है, ठीक है, जिसको शॉर्ट में हम लिट्टी के नाम से जानते हैं, तो इसके खिलाफ प्रतिबंध को टोटल पाँच सालों के लिए अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने बढ़ा दिया है। और देखिए केंद्र सरकार का जो गृह मंत्रालय है इसने बताया है कि गैर कानूनी गतिविधियां रोकथाम अधिनियम उन्नीस सौ सड़सठ के तहत जो है जो आपका लिट्टे है इस पर पाँच साल का जो प्रतिबंध है इसको और बढ़ाया गया है। और देखिए अधिसूचना में ये भी कहा गया है, देखिए जो गृह मंत्रालय है इसने अधिसूचना जो जारी की है उनकी अधिसूचना में कहा गया है कि लिट्टे की ओर से जारी हिंसा एवं विध्वंसकारी गतिविधियां जो है ये भारत की एकता और अखंडता के लिए हानिकारक हैं। और देखिए लिट्टे का गठन किसने किया था ये एग्जाम में कई बार पूछा चुका है, और लिट्टे का गठन क्यों किया था ये भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए जो आपका लिट्टे था, ठीक है, तो इसको जो है तमिल टाइगर्स जो है के नाम से भी जानते हैं, और तमिल टाइगर्स जो है इसका गठन उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। और देखिए इसका गठन किया था वी प्रभाकरण ने। देखिए वी प्रभाकरण कौन है आपको दिखा देता हूँ। देखिए आपके वी प्रभाकरण जी हैं, इन्होंने जो है लिट्टे का जो है गठन किया था। और क्यों किया था, देखिए इसका गठन जो है श्रीलंका में स्वतंत्र तमिल राज्य की स्थापना के मकसद से किया था वी प्रभाकरण ने। ये चाहते थे कि जो आपका श्रीलंका है वहाँ पर जो है तमिल राज्य है, केवल वहाँ पे तमिल भाषी लोग रहें। और देखिए छठा प्रश्न है कि हाल ही में रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ ने 13 मई 2019 को ओडिशा के चांदीपुर में किस ड्रोन का सफल परीक्षण किया? तो देखिए इस ड्रोन का नाम अभ्यास है और अभ्यास के बारे में सारी डिटेल मैं आपको बता देता हूं ताकि यहाँ से कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में बने तो आप उसको सॉल्व कर सकें। देखिए आपको बता दूं कि जो आपका ये अभ्यास नामक ड्रोन है ये एक ऑटो पायलट की मदद से स्वतंत्र उड़ान के लिए डिज़ाइन किया गया ड्रोन है। और देखिए जो आपका अभ्यास है इसका कॉन्फ़िगरेशन डिज़ाइन जो है ये छोटे गैस टरबाइन इंजन पर आधारित है और इसके नेविगेशन के लिए भारत में ही विकसित मेम्स यानी कि माइक्रो इलेक्ट्रोमैकेनिकल सिस्टम्स आधारित नेविगेशन प्रणाली का जो है उपयोग किया गया है। तो ये सारी डिटेल आपको याद रखनी है अभ्यास के बारे में, लेकिन सबसे पहले एक लाइन में रखना है कि जो आपका अभ्यास है ये एक ड्रोन का नाम है और अभी हाल ही में डीआरडीओ ने 13 मई 2019 को इसका परीक्षण किया है ओडिशा के चांदीपुर से। तो देखिए एक ही चीज़ जो मैं आपको बताता हूँ ये एग्जाम में पूछी जाती है, जैसे डेट भी पूछ ले रहा है आजकल और प्लेस पूछ ले रहा है कहाँ से किसका परीक्षण किया गया, तो ये सारी डिटेल्स आप नोट कर लीजिए। और देखिए मैंने मैंने आपको बताया था इसके पहले पिछले CURRENT AFFAIRS सेशन में कि इसके पहले जो आपका डीआरडीओ है इसने अमेरिका के प्रीडेटर ड्रोन की तर्ज पर जो है रुस्तम टू का भी सफल परीक्षण किया था। और देखिए थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं डीआरडीओ के बारे में। देखिए जो आपका डीआरडीओ है इसका पूरा नाम है defence research and development organisation और इसकी स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में की गई थी। इसका मुख्यालय आपका नई दिल्ली में स्थित है और इसका मोटो है बलस्य मूलम विज्ञानम, ठीक है, यानी कि स्ट्रेंथ्स ओरिजिन इन साइंस। और देखिए जो आपका ये डीआरडीओ है इसके लिए रिस्पॉन्सिबल मिनिस्टर जो है ये आपका जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है, ठीक है, यानी कि भारत का जो रक्षा मंत्रालय ये रिस्पॉन्सिबल होता है डीआरडीओ के लिए। और वर्तमान में जो भारत की रक्षा मंत्री इनका नाम है निर्मला सीतारमण। और सातवां प्रश्न है कि किस देश ने पाकिस्तान की एक और चीन की कई कंपनियों समेत टोटल 12 विदेशी कंपनियों को अपनी एनटीटी सूची में शामिल किया है? तो देखिए ये देश आपका अमेरिका है। आपको याद रखना है कि अभी हाल ही में अमेरिका ने पाकिस्तान की एक और चीन की कई सारी कंपनियों समेत टोटल 12 विदेशी कंपनियों को अपनी एनटीटी सूची में शामिल किया गया है। और एनटीटी सूची में शामिल करने के बाद क्या होगा, देखिए अब क्या होगा, इन कंपनियों को ये सुनिश्चित करने के लिए जो है इस सूची में शामिल किया गया है कि ये जो है संवेदनशील प्रौद्योगिकी यानी कि जो आपकी संवेदनशील टेक्नोलॉजी है, ठीक है, जैसे हथियार वाली या फिर परमाणु हथियार वाली, ठीक है, तो ये उन लोगों के हाथों में नहीं पड़े जो कि देश के राष्ट्रीय हित को नुकसान पहुंचा सकते हैं। यानी कि आतंकियों के हाथों में जो आपकी ये बम बनाने वाली या फिर जो कोई मतलब ऐसी टेक्नोलॉजी ना पहुंचे जो मानव समाज के लिए हानिकारक हो, ठीक है, यानी कि मानव समाज को नुकसान पहुंचा सके। और आठवां प्रश्न है कि हाल ही में डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा ह्यूमन टिश्यू की मैपिंग करने के लिए किस नाम से एक पहल आरंभ की गई है? तो देखिए इस पहल का नाम है मानव ह्यूमन एटलस इनिशिएटिव। और देखिए इसके तहत जो आपके वैज्ञानिक हैं ये मनुष्य के शरीर के प्रत्येक टिश्यू का जो है शोध करेंगे। देखिए टिश्यू क्या होता है, टिश्यू को हम कहते हैं हिंदी में ऊतक। देखिए होता क्या है, जो कोशिकाएं होती हैं यानी कि जो सेल्स होता है इसको हम कहते हैं structural and functional unit of life, ठीक है। तो कई सारी कोशिकाएं जो है ये मिलकर क्या करती हैं, टिश्यू का निर्माण करती हैं, ठीक है। और टिश्यू से क्या होता है, टिश्यू का जब निर्माण होता है तो टिश्यू सिस्टम बनता है और इससे फिर क्या होता है, आर्गन का निर्माण होता है यानी कि अंग बनता है, ठीक है। और जब कई सारे आर्गन यानी कि अंग मिल जाते हैं तो क्या होता है, हमारे पूरे शरीर का निर्माण होता है। तो ये आपकी थोड़ी सी BIOLOGY हो गई आज CURRENT AFFAIRS के साथ साथ। तो आपको ये डिटेल याद रखना है कि सबसे पहले क्या रखना है कि हाल ही में डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी यानी कि डीबीटी के द्वारा ह्यूमन टिश्यू की मैपिंग करने के लिए हाल ही में मानव ह्यूमन एटलस इनिशिएटिव नामक एक पहल आरंभ की गई है। और इस पहल के तहत जो है मानव शरीर के प्रत्येक टिश्यू का जो है अध्ययन किया जाएगा कि इसमें कौन कौन सी क्या खास बातें हैं, इसमें शोध किया जाएगा, ठीक है। और देखिए थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं डीबीटी के बारे में यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी के बारे में। देखिए जो आपका डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी है इसके वर्तमान में सेक्रेटरी यानी कि सचिव हैं डॉक्टर रेणु स्वरूप। और देखिए आपको बता दूं कि इसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ छियासी में की गई थी और इसका जो एफिलिएशन है यानी कि ये संबंध आपका है ministry of science and technology से, ठीक है। तो जो आपका डिपार्टमेंट ऑफ BIOLOGY, बायोटेक्नोलॉजी है ये ministry of science and technology से संबंध है। और देखिए नौवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन ICC international panel of match referee में नियुक्त होने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं? तो देखिए ये पहली भारतीय महिला आपकी हैं जी एस लक्ष्मी। देखिए फर्स्ट अपॉइंटमेंट और फर्स्ट इवेंट ये दोनों चीज़ें एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो ये पहला अपॉइंटमेंट है किसी भारतीय महिला का ICC international panel of match referee में, इसलिए एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आप अलग से कहीं नोट कर लीजिएगा। तो ये सारी चीज़ याद रखिएगा। और देखिए इसके साथ में मैं आपको कुछ रिवाइज कराना चाहता हूँ। देखिए मैंने आपको इसी महीने में शुरू में बताया था कि जो आपकी क्लेरी पोलोसाक हैं ये पुरुषों के एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैचों में अंपायरिंग करने वाली पहली महिला बनी थी, ठीक है। तो इसको भी आप दिमाग में फ्रेश कर लीजिए क्योंकि ये दोनों ही CURRENT AFFAIRS जो है इनमें से एक प्रश्न आ सकता है या फिर दोनों के दोनों ही पूछे जा सकते हैं। आपको जो है निश्चित रूप से एग्जाम में मिलेगा ये प्रश्न। और देखिए दसवां प्रश्न है कि हाल ही में किस व्यक्ति को L I C mutual fund के सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? तो देखिए अभी हाल ही में दिनेश पेंगटई को जो है L I C mutual fund के सीईओ के रूप में जो है नियुक्त किया गया है।
और देखिए जो आपका L I C mutual fund है इसके बारे में जान लीजिए। देखिए L I C mutual fund की स्थापना जो है 20 अप्रैल उन्नीस सौ नवासी को एल आई सी के द्वारा की गई थी। तो ये डिटेल याद रखना। लेकिन सबसे पहले क्या रखना है आपको कि हाल ही में दिनेश पेंगटई को L I C mutual fund के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर यानी कि सी ई ओ के रूप में नियुक्त किया गया है। और देखिए ग्यारहवां प्रश्न जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान सुनिएगा। देखिए ये प्रश्न आपका है कि एशिया पैसिफिक डायमंड कप 2019 का खिताब किसने जीता? तो देखिए जो आपका एशिया पैसिफिक डायमंड कप 2019 है इसका खिताब जीता है योसुक आसाजी ने। और देखिए जो आपके योसुक आसाजी हैं ये आपके जापान से बिलोंग करते हैं। और देखिए सबसे पहले तो आपको याद रखना है कि जो आपका ये एशिया पैसिफिक डायमंड कप है ये किससे संबंधित है। तो एशिया पैसिफिक डायमंड कप जो है एक गोल्फ टूर्नामेंट है, ठीक है। और इसका आयोजन कहाँ पे किया गया था? देखिए जापान में जो है अभी हाल ही में इसका आयोजन किया गया था। और देखिए इस एशिया पैसिफिक डायमंड कप में जापान के जो योसुक आसाजी हैं इन्होंने एशिया पैसिफिक डायमंड कप 2019 का खिताब जीता है, इसको आपको याद रखना है। और देखिए भारत के दो प्लेयर्स और हैं, इनका नाम भी याद रखिएगा। देखिए भारत के एक प्लेयर हैं राहिल गंगजी, ठीक है। तो राहिल गंगजी उनतालीसवें स्थान पर रहे इस एशिया पैसिफिक डायमंड कप 2019 में। और विराज मडप्पा जो है ये तिरपनवें स्थान पर हैं इस एशिया पैसिफिक डायमंड कप 2019 में। तो ये सारे नाम आप याद रखिएगा। तो ये थे आपके आज के सभी महत्वपूर्ण CURRENT AFFAIRS. हम बात कर लेते हैं आज के सभी क्वेश्चन अपडेट में। देखिए आज के क्वेश्चन अपडेट का पहला प्रश्न आपके लिए है कि निम्नलिखित में से किस टीम ने आईपीएल 2019 का खिताब जीता है, इसका आंसर बताइए। और देखिए आईपीएल के बारे में मैंने कल बहुत डिटेल में बताया था, तो आईपीएल के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं उनको आप कल के वीडियो को देख के रिवाइज कर लीजिएगा। और दूसरा प्रश्न आपके लिए कि किस खिलाड़ी ने आईपीएल 2019 में पर्पल कैप का खिताब जीता है, इसका उत्तर बताइए। और तीसरा है कि निम्नलिखित में से किस तिथि को अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस मनाया जाता है, इसका आंसर बताइए। चौथा प्रश्न है कि हाल ही में किस व्यक्ति को इरिट्रिया में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है, इसका उत्तर बताइए। और पांचवा है कि हाल ही में किस नाम से विश्व की पहली एकमात्र महिला क्रिकेट पत्रिका का विमोचन किया गया, तो इस एक पत्रिका का नाम बताइए। और इसके बारे में मैंने कल का आपको जो भी चीज़ बताई थी उसको आप जो है बताएंगे कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो पूरी डिटेल बताइए जल्दी से। तो इसी के साथ आज का CURRENT AFFAIRS यही समाप्त होता है। कल फिर मिलेंगे कल के साथ। वीडियो को लाइक करके इसको शेयर कर दीजिए, जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको ऑटोमेटिक और सबसे पहले बन जाए। और देखिए अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे, Twitter पे, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे और teligram channel पे ज्वाइन करना चाहते हैं तो इन सबकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगी, वहाँ पे क्लिक करके आप जो है इन सबको ज्वाइन कर लीजिए। तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you and have a nice day.